मारा गर्म गर्म पुहा तयार है एक पल के लिए तो मुझे बिल्कुल ऐसी फिलिंग आ रही थी कि मैं आज व्लोग नहीं डाल पाऊंगी मुझे घर जा रहा है रस्ता छोड़ो भईया ऐसे नहीं चोड़ेंगे करनकिता पहरा रहा है जित्मी चेस हाई यूटीब फैमली आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरी यूटीब चैनल के न्यू वीडियो न्यू व्लॉग में मीट करते हूं कि आप सब एकदम बढ़िया होगे तो गाइज अभी दिन की शुरात हो चुकी है मैंने नहा लिया है मैं तयार हो चुकी हूं घर की बोडी पेंट जैसे रहता है बीपी डाउन में उस तरीके की सेम सिम्टम्स थे बहुत बुरा हाल था जैसी मुझे कल शाम को कुछ उने बताया कि सिदु मुसे वाला जी नहीं रहे इस दुनिया में एक दम से शोकिंग नहीं तनी टैंशन होगी रोई भी बहुत हूं कल रा सकता आप तो उनके फैन को एतता बुरा लग रहा है ना आपने सर्फ उनके वाज सुनी हैं, उनकी सिंगिंग सुनी हो सचyuच क्या अप रहते की आप आप अच्छेों आप सब ऽदा करते हैं आपंषिय को से आप तरक्की कर रहे हूं आपसे जल जल की लोग आपके दुश्मन बन जाएंगे मुग के आगे आपकी मिठा बोड रहे हैं हना मन में क्या है आपको नहीं पता पीट के पीछे आपकी क्या गुराईया हो रही है आपको नहीं पता कौन कौन सी साजी सरच रहा है कुछ नही जगा दे बरसा दाता सुख बरसा आंगन आंगन सुख बरसा मन से कोई है दुखी तन से कोई है दुखी हे प्रभू दया करो कुल जहां हो सुखी सब के दुखों की तुम हो दवा आंगन आंगन सुख बरसा बरसा दाता सुख बरसा आंगन आंगन सुख बरसा चलए चलते हैं चपर दुल रहोगे कपड़े डाल के आते सुखने के लिए और पुड़ी सी दूप से के आते हैं विटामिन डेकर आते हैं चट बहुत जादा तप रही है एक पार फीर से मैं गलती से कर दी है मिस्टेक मैं चपल नहीं पहन के आई हूं चट पे तो भी छाओ में खड़ियों के दिखा रही हूं कि आपको कपड़े डाल रही है मैंने दूप में सोखने के लिए चलोप चलते हैं नेची की तरफ बाबरे कर्मी का बुरा हाल है पैरों में जंजनार पड़ गई रहे पूट्यू फैमिली आप सबीडा एक वैफिर से स्वागत है आप ती भर जोशी की रिसोई में तो आज मैं आपके साहर रेसिपी शेयर करने लगी हूं सुभे की टेस्टी और हैल्दी नाच्टे की यानि की पोहे की तो चलिए फटा फट से जादेना करते हैं सबसे पहले पानी निकल रहा है इसको उसके बाद दिखाती हूं जैसे कि आप अभी देख सकते हैं पोहे को में दोली आए सुका सुका सा पोहा हमारा चलिए उसराच करते हैं बनाना इसे तेल में से भाबुरती दिखाई दे रही हैं अभी हम थोड़ी जी मॉगए से जाए लगने हैं कि मुफली को भूण कर बाहर निकाल लिया है थोड़ा सा और यह अट लेंगे इसमें हो ए उयल हो गया है अई हुआ है हुआ है है हमारा गरम सबसे पहले इसमें डाल जाएंगे बड़ दिया घालो कि चास इसके साथ हम अबीज में डालेंगे लंबा-लम में अगया इसके साथ ही अधिये अ जिनिक इस परी पूनेंगे हम प्यास को भी अब का ब्राउन हमें तब शते हम डालेंगे यहां पर एक हिसमें फॉरह अनुस्तार मसाले यह पर मैंने हल्का सा नमक दाली आए इपी डाली लिए इसमें अधिसी होगी है कि अधिस्टी में इसमें डाली रेक्ट है विपस्ट प्षुच पर निदर निदर में है तो आज हमारा भूंचुका बढ़िया तरीकिसे तो अभी हम जो इस पोहा हमने दो कर अखा हुआ साथ पर जो डाले देंगे मुझे को कैसा हो गया है इसको थोड़ा सा मैं तक भी बढ़िया तो भीन गया है तो हमारी जो भूंआ हुँ हुआ है को अजिए तो ऑल देऊ आ है हमारा गर्म घरम पोहा थिया है जाला टाइम भी नहीं लगता बनाने में हैल्धी पासजी का टेसी व कि हमारा गरम-गरम तयार है देखने में हिसा टेस्ट छी लग आप थाने करने में तो फारता आप यह होगा। चल चलते गिए वच्छी घुबास लेowed-टार को उटी जोशी जी आपर टेस्ट कर रहा ईह तो प्रूगसर के लिए और यहां जाना के जोशी जी आप लोग ज़रूर ट्राइब आपने घर में इस पोहे को और अकर ट्राइब करोगे तो मुझे बताईएगा कमेंस में कि आपने ट्राइब किया था और कैसा बना था या मुझे अच्छा नगता है जब भी आप लोग मुझे बताते हो बनाके कि दिदि आपके यह वली चीज में ट्राइब कि कुछ लोग है जो कि पक्का ही मुझे बताते हैं हमेशा कि दिदि हमने यह त्राइब करा बहुत अच्छा लगता है मुझे जानकर कुछो जा रहे हैं अपने अपने आउफिस तो यूट्यूब फैमिली कुछो भी चले गए हैं ऑफिस और आज कुछो ने मुझे बहुत भूरा लगा वैसे पहले तो बिल्कुल भी नहीं देखते थे पीछे मुर्के अब इन्होंने देखना थोड़ा सा शुरू कि यहाँ पीछे कोई खड़ा है इनके वेट कर रहा है इनकी थोड़ा सा देख ले पीछे मुर्क ऐसे से कर दे हम भी खुश हो हिता है तो उसके बाद मैं अंदर जाती इए टी उसके बाद मैं अंदर जाती तो अब आपसे कहने पूछा था किelin'de x तो आप सबके कहने पर हमने किया लेकिन उस वीडियो को कुछ खास रिस्पोंस आया ही नहीं हम जितना सोच रहे थे कि हाँ भी वीडियो अच्छी बनी है या आप लोग देखोंगे उसको प्यार से वैसा कुछ भी नहीं हुआ तो अब मैं सोच चयों की चैलेंज भी आ रहा नहीं लेकिया हूं मैं इस चैनल पर तो उच्छी बात है डेली व्लोगिंग जो चल रही है वही सही है आप लोग कमेट्स करके बताईएगा आपका क्या कहना है इस बारे में क्या चैलेंज देखना चाहते हो या डेली व्लोगि वह आप अडवांस में बताओ और जिसका अंसर नाम में लूगी अगले लूग में कहा था लेकिन कल मेरा मूट बहुत जादा खराब था कल कब लोग आपने देखा ही होगा तो अब भी मैं आज उनका नाम लेने लगी उनका नाम है खुशी रावत इनुने केमेंड किया था आइधिंग आरती जी तो बढ़ाई हो खुशी रावत जी आपको आपका नाम ने ले लिया आपका अंसर बिल्कुछ सही था बाकि सब तो कब्बू कब्बू किये जा रहे थे मतला आप लोगों को मेरे पर भरोशा ही नहीं कि मैं गोल गप्पे खा सकती हुए सारे वाइसे फिलहाल में फ्री हो चुकी हूं तो भी करने लगी हूं मैं आपके कमेंट्स के रिपलाई इसके साथ ही व्लोग एडिट करने लगी हूं जो मुझे करना है आज शाम को अप्लोड तो ठीक है गाइस मिलती हूं आपको ब्रेक के बाद फिलहाल मेरा फोन का सारा काम काज कर आज पाई फिर मैंने को उनको को बीजी हों अच्छा नहीं लगता ना ऐसे दिस्ट्रब करना क्या अपना ग्रीज ब्लोग बना रहा हो या फिर ममी कहीं बजन गर्तन में तो अच्छा नहीं लगता करना कभी आप बाहर जाओ तो टाइम देना चाहिए पुरा-पुरा न अभी ली रादे एक नहीं पिक लगा रिख है पिक मेरी फेर्विट राली पिक है मम्मी मेरा माथा चुमरी है जो इसमेरी शादी के टाम के पिक है ब्रैडल लुप में मेरी मम्मी छोड पैना हुआ है बहुत प्यारी लग़रे दिखाऊंगे यह बहुत फोटो आपको शायद ममी वीजी है, फोन नहीं उठा रही है नहीं उठाया फोन तो जब फ्री होंगी अपने आप कर लेंगी व्लोग में आपको बताऊंगी जब भी ममी ने मुझे कॉल किया तो दिखाऊंगी आपको पिक दिखाते हूं पहले आपको तो कितनी अच्छी है तो कितनी भोली है प्यारी प्यारी है ओ माँ, ओ माँ ओ माँ, मेरी माँ कि ये जो दुनिया है ये वन्हे काटों का तु फुलवारी है ओ माँ, ओ माँ मेरी माँ, लव यू माँ वैसे आज मैंने ये न्यू हेस्ट्रेल ट्राई किया था मैं आपको बताना भूल गई कैसा लग रहा है में हेस्ट्रेल बताईएगा ज़रा कमेंट्स करके कपड़े सूख गए होंगे आपके चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं लेकर आते सामदार इंडिया कि अभी छट पे आई हूं मैं बड़िया हवा चल रही है ग्रम पीछे पेड़ पोदे दिखाई दे रहे होंगे आपको लहराते भी देखें कैसे ही हिल रहे हैं टैंकी भरी जा रही है पगराली भाभी भी टैंकी भर रही है वाज आरी है पानी भरने की चलो कप्र उठाते है जग पे निर्धन तेरे पुजारी जागो भोले नाथ सुनो अरज हमारी रक्षा करो हमारी जटा जूत गंग धारी जागो भोले नाथ सुनो अरज हमारी जागो भूले नात सुनो अरज हमारी चत से जैसे सुपर कपड़े मैं नीचे लेकर आए नीचे आ करता है करी रही थी ते में लाइट चलेगी थी शाम के तकरीबन साड़े चार पांच बज़ रहे थे उस समय उसके बाद जोरदार आंधी आई बिल्कुर अंधेरा हो गया थ यह मेरी सबसे बड़ी गलती थी मैं आज मैंने यह चीज़ सीखिए कि जैसे एडिट करो साथ की साथ अप्रोड कर दो कुछ नहीं पता लाइट का कुछ नहीं पता टाइम का कुछ भी हो सकता है एक पल के लिए तो मुझे बिल्कुल ऐसी फिलिंग आ रही थी कि मैं आज ब सब्सक्राइब करें तो उसके बाद घर आके पुझा पाट करी मैंने अंधेरे में अभी शाम के तकरीब साड़े आट बज रहा और अभी लाइट आई है और लाइट के आती साथ की साथ में सबसे पहले एसी ओन करा मैंने थोड़ा सा रूम धंड़ा हो जाएगा और जो मे जल्दी बन जाए वो तो दाल चावली है तो वही बनाया जाएगा लेकिन अज उत्रह घंडी घोट की दाल बनाई जाएगे उसके साथ चावल मनाई जाएंगे रैसिपी में आपके साथ शेयर करती लेकिन महोल आईसा है कि यह नहीं कर सकती लेंप में विल्कुल चार्ज क को चार्ज करना ज़्यादा जरूरी है तो ठीक है गाइस भी रूती हुआ आपको ब्रेक के बाद यहां पर हमारे दर्मागरम चावल तयार हो चुके हैं दूसरी तरफ घौत की डाल भी तयार हो चुकी है जिसके उपर धनिया पत्ता काट पर डाल दी अभी मैंने तरह किता प साथ कैसे ओ उप पागे हो तो कुछ करो कुछ क्यों नहीं कर रहे हो जिंददिगी पर कुछ करो भ должно करो नहीं दूर किस नाम रोशन करो क्या करो करो कि यहां पर चल रहे है लव के बिजनस फोन के अंदर घुज जाओ बेटा ओला पेटा दूर रखके देख आखे खराब हो जाएंगी ना स्पीन बड़ी करो जब हम छोटे ऊटते थे तो पटे हुए गुबारे कैसे छोट छोटे बनाते थे आप में से किसी ने मनायें गभी तेरिया से गुबारा बना के जैसे लवी है यहां पर क्या खाने है जो पूलबी ऐसे मारते हैं इसमें फूर जाता पर यह पूर नारा कि अलो नार्श का दू यह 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 का ह्या तगया अधर बंद की ताक्त देखो लुभी को उठा दे रहा है फिर प्रेश ची की टीखकेणा पीजह थाने का पीज़ यह यह क्या बात क्या आप तो उठाई होगे आप तो बडियों क्या बात है बिखुटी माडर्ड़ जा बना दिया भाईया मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है रसता चोड़ है ऐसा नहीं गरते नहीं है चलो रव तो हट गया अब लवी भी हट जाएगी लवी हट जा लवी खिर्षी खुल जाती है रसवाई की हटो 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 मुझे जाने दो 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 बताओ जाने तो चाजी को आप अच्छे बच्चे हो ना सबसे बड़ी गलती थी मैं आज मैंने ये चीज़ सीखिए कि जैसे एडिल करो साथ की साथ अप्रोड कर दो कुछ नहीं पता लाइड का कुछ नहीं पता टाइम का कुछ भी हो सकता है एक पल के लिए तो मुझे बिल्कुल ऐसी फीलिंग आ रही थी कि मैं आज ब्लोग नहीं तो उसके बाद घर आके पुझा पाट करी मैंने अंधेरे में अभी शाम के तकरीब साड़े आट बज रहा है और अभी लाइट आई है और लाइट के आती साथ की साथ में सबसे पहले एसी ओन करा मैंने थोड़ा सा रूम धंडा हो जाएगा और जो मेरा लैंप है वो भी दूसरा फोन भी चार्ज पर लगा रखा है और ब्लोक शूट करने के बार यह वाला फोन भी मैं चार्ज पर लगाऊंगे क्योंकि लाइट का कुछ नहीं पता कब आएगी कब नहीं आएगी राद भर क्या पता परिशानी होना पड़े आज तो भी जो खाना जलदी बन जा चलो कोई बना देती हूं तो पर आपनी बनाओंगे मैं बना के पिलाऊंगा सबको मिनका चलो यह तो और भी अच्छी बात है तो अब की चन में लगी हुए हो चलो चलती हूं दिखाती हूं आपको कैसे बना रहें कुछ तो आज जोशी जी आपको सिखाएं कि मैंगो शेक इस तरीके से बनाया जाता है सबसे पहले आम को इस तरीके से काट लीजिए और इसके अंदर का माल बता निकाल डीजिए प्रेट में इसके अंदर को तरीका हुथ आप दुकांतार से कम होगे देखिए आम के चिकल में इतना इतना बचा हुआ है और कुछ इसे फैक रहे हैं मैं कैसे ऐसे वेस्ट होने तो इतना मेहंगा हमें आद करने हो गां को डाला जारा है मिसीजहर में तार है यघये है क्या स्टाइल ईका नजाक्षट है क्या बात एक भी पीशे निगरा क्या बात एप है कोच upp क्या फ्रैक्ट्टिस है आप कहीं यह काम तो नहीं करते मेरी पीचे अबीधनी जारी यह यहां पर कुछ मेठा हो जाए यहां पर बरफ पूटी जा रही है कुपड़े के अंदर डालके लाइट चली गई बना लो मैं तो जूस बन गए मैं बज एक लाइट चली गई मिक्सी कैसे चलेगी पुच्चु जी पीसी भी बरफ डारी जा रही है अभी मिक्सी जार में दूद को चान के डाला जा रहा है ताकि मलाई ना आ जाए देखे मलाई आ गई ये लाइट आ गई क्या बात है जासी जी आपका कॉंफिडेंस मैं वारे जाओ इस कॉंफिडेंस तो बारे बारे जाओ आ मैं वारे जाओ पुच्छु गारे थे लाइट आ जाएगी क्यों दिक्कत ले रहे हो लाइट आ गई कि या जाओ ग्लास रख लिए गया है यहां पर क्यूंकि हम चारी जाने दिल में कि आ प्रोफेशनल तरीकी से बनाई जा रही है यहां पर वेने दलती प्रसमा डालाउ इस टोप रही गो फ्लेवर मिक्स किना के लिए क्या वाती क्या आ गा तेस्टी टेस्टी मैंगो शेक काजू काट के डाले जा रहे हैं पड़से ब्रकुल परफेशनल हो रहे हैं गुच्छू क्या बात है सच में बता दो आपका साइड बिजनस तो नहीं है जो आपने मुझसे चुपा रखा हो कि आके दुकान पे सारा पी जाएगी मैंगो शेक म कैसा लगेगा खाने में अब यारते और मुमी को देने के लिए जारी पले शेक चलिए पीकी बताओ कैसा हुआ जा पना आई है तो जोशी जी कैसा लग रहा है आपको आपके द्वारा बनाया गया मैंगो शेक बढ़ बढ़िया अपनी बार में देख रहे हों सुन रहे हैं सब बहुत बढ़िया और मेरी बार में ठीक है और कैसा अब रहा है जिनी तो दूँग का जब अब अन्य जिस्ट बहुत यमी यह वहाँ टेस्टी है मज़ा आगया ऐसा लगी नी राकी होमेड है अभी खाने लगे है हम रात का खाना अभी खाना खाना खारी ज़ाई है है हमने बतन साफ करने लगें मेरी पिंडवारी नेर मूँ सुने हादे गयो नी मैं फेर तारी लाओंगा सिरे आच सार के मैं तुझे बीचे आओंगा सबाब बढ़के तो गाइस फिल्हाल में ते सोई विगरा साफ कर दी है बतन विगरा साफ कर दी हैं तो आज की वीडियो आज को लोग यहीं तक था उमीद करते हूं कि आज की अस व्लोग को आपने काफी एंजॉय किया होगा सुबह में आपके साथ शेयर की अभी गुच्छु ने आपके साथ शेयर की मैंगो शेक की रेसिपी दोन में से कौन सी रेसिपी जादा अच्छी अब बिजनिस में कुछु कह दो कि कुछु के चैनल को लाइक श्री सेस्क्राइब कर दो कि यहाने से क्या हूआ कर देंगे तो कर देना बस यहाए यहाए झाल झाल